बॉलिवुट अक्ट्रेस ट्विंकल खर्ना अपनी ममी डिंपल कपाडिया से करती है ठेट सारा प्यार और इस खास रिपोर्ट में ममी और बेटी के क्यूट पॉंट पर हम अपसे करेंगे बेहत प्यारी बाते साजा मदर स्टे के मौके पर ट्विंकल ने अपनी ममी के लिए बहुत प्यारा पोस्ट डाला और एक टेलिफॉनिक इंटर्व्यू के जरीए काफी कुछ बाते बताई ट्विंकल ने कहा मुझे कई ऐसे मौके याद हैं जब मुझे ममी पर बहुत गुस्सा आता था मुझे अपने हातों पर कंट्रोल करना पड़ता था कि कही गुस्से में मैं अपनी ममी का गला ना दबा दू आपको बता दे यहाँ पर ट्विंकल इस इंटर्व्यू में कहती हैं बहुत प्यारी प्यारी बाते अपने कॉलम में वो लिखती हैं मुझे ऐसे कई अपसर याद हैं जब मुझे लगफग अपने हातों को कंट्रोल में करना पड़ता था जिससे मैं अपनी मा का गला ना खोड़तू जैसे कि एक बार उन्होंने मेरे नए हाइलाइट्स को देखकर कहां ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने मेरे सिर पर पान थूप दिया हो ममी ने ये बाद मजाख के तौर पर कही मगर ये उनके हलके फुलके अंदाज में आलोचना ही टी ट्विंकल कहती है कभी कभी मुझे डर लगता है कि कहीं एक दिन मेरी बेटी मेरे बारे में ऐसी ही बाते ना सोचने लग जाए ट्विंकल खन्ना अपनी ममी डिम्पल के बारे में बात करने के बाद बेटी नितारा के बारे में काफी कुछ कहती है वो लिखती है भविश्य में शायद वो थेरेपिस्ट के सोफे पर बैठे और मेरे मुझे से निकली हुई बातों के बारे में बताए जो एक बार हुई हो लेकिन भूली ना गई हो या वो अपने पार्टनर से भी कह सकती है आपको पता है 20 साल पहले क्वारिंटीन के समय में जब बाकी मा अपने बच्चों के लिए टेस्टी पैंकेक बना रही थी और सबसे खास बात कि उनके थौर्ट्स लोगों को पसंद भी आते हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस से मेगा की रिपोर्ट